तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस youtube channel Tech India Pe में। और दोस्तों आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ youtube channel kaise क्रिएट किया जाता है। अगर दोस्तों आप भी यूट्यूब एप्लीकेशन में अपना खुद का चैनल क्रिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो को ध्यान से पूरा ज़रूर से देखना, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को सारे स्टेप बताने वाला हूँ कि आपको youtube channel kaise क्रिएट करना है और साथ ही साथ दोस्तों youtube channel के अंदर आपको क्या-क्या सेटिंग्स करने हैं, सारी चीज़ आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को डिटेल के साथ बताने वाला हूं। इसलिए दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ध्यान से ज़रूर से देखो। चलिए बिना देर के आज के इस वीडियो को यहाँ से करते हैं स्टार्ट। बट इससे पहले गाइज अगर आप हमारे इस youtube channel Tech India Pe पर नए हो और आप अभी तक हमारे इस youtube channel Tech India Pe के सदस्य नहीं बने हो तो वीडियो के नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के नोटिफिकेशन पर सेट ज़रूर से कर लेना, क्योंकि गाइज यहाँ पर आप सभी को इसी तरह के कॉन्टेंट मिलते रहते हैं। तो चलिए फिर करते हैं आज के इस वीडियो को हम यहाँ से स्टार्ट। तो गाइज यूट्यूब एप्लीकेशन में खुद का चैनल क्रिएट करने के लिए सबसे पहले गाइज आपको क्या करना है, तो अपने मोबाइल फ़ोन में एक ईमेल आईडी बनाना है। अब गाइज अगर आपको नहीं पता है कि अपने मोबाइल फ़ोन से ईमेल आईडी कैसे बनाया जाता है तो इसके ऊपर भी मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा। ओके, आप वहाँ पर जा करके देख लेना उस वीडियो को, एंड उसके बाद आप भी बहुत ही आसान तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन से ईमेल आईडी क्रिएट कर पाओगे। उसके बाद आपको क्या करना है, यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करना है और अपना ईमेल आईडी यहाँ पर लॉगिन करके प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। जैसे प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करोगे तो आपने ईमेल बनाने के टाइम जो भी नेम वहाँ पर ऐड कर रखा होगा ये ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाता है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा क्रिएट ए चैनल का, इस पर क्लिक करना। जैसे गाइस आप क्रिएट ए चैनल के ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर आपको पिक्चर का ऑप्शन मिलता है। आप अपने यूट्यूब प्रोफाइल में जो भी पिक्चर लगाना चाहते हो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर अपना एक पिक्चर ऐड कर देना है। उसके बाद आपको नेम के ऊपर क्लिक करना है। नेम के ऊपर क्लिक करने के बाद अब यहाँ से दोस्तों आप अपने youtube channel का जो भी नेम रखना चाहते हो आपको यहाँ पर ऐड करना है। उसके बाद आपको सेव के ऊपर क्लिक कर देना है एंड उसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिलेगा हैंडल का, हैंडल के ऊपर क्लिक करना और यहाँ से दोस्तों आपको अपना एक हैंडल रख लेना है। अब हैंडल कैसा होना चाहिए ध्यान रखना, यूनिक होना चाहिए। जैसे कि आप इंस्टाग्राम एप्लीकेशन में अपना यूज़र नेम रखते हो इसी तरीके से आपको यहाँ पर अपना हैंडल भी रखना है। उसके बाद आपको क्रिएट चैनल के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्रिएट चैनल के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके के इंटरफेस आ जाएंगे। अब यहाँ से दोस्तों आप चाहो तो फिर से कस्टमाइज़ कर सकते हो। सिंपली आपको पेंसिल वाले आइकन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप चाहो तो कस्टमाइज़ कर सकते हो, सारे का सारा चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप बैनर लगा सकते हो, प्रोफाइल ऐड कर सकते हो, नेम यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, हैंडल देख सकते हो।
यूआरएल यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एंड यहाँ से डिस्क्रिप्शन भी ऐड कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से गाइज आपको यहाँ से अपना चैनल क्रिएट करना है। अब यहाँ पर दोस्तों मेरा जो चैनल है यहाँ पर ये क्रिएट हो चुका है। अब बहुत सारे लोग यहीं पर गलती करते हैं कि यहीं से वीडियो अपलोड करना स्टार्ट कर देते हैं, बट मैं आप सभी को बता दूं ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप youtube channel क्रिएट कर रहे हो तो अब यहाँ से दोस्तों आपको क्या करना है, इतना करने के बाद अब यहाँ से दोस्तों आपको ध्यान देना है, आपको यहाँ पर कुछ सेटिंग्स को करने होंगे ताकि आपका जो वीडियो हो वो ग्रो हो सके एंड आपका जो चैनल है वो सर्च लिस्ट के अंदर आ सके। बहुत सारे लोग यहाँ पर वीडियो अपलोड कर देते हैं जिससे कि उनका वीडियो ग्रो नहीं हो पाता है या फिर उनका जो चैनल है सर्च लिस्ट के अंदर नहीं आ पाता है। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से दोस्तों आपको क्रोम एप्लीकेशन को ओपन करना है और क्रोम एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर दोस्तों सर्च करना है यूट्यूब। जैसे दोस्तों आप इतना सर्च करोगे तो दोस्तों आपके सामने आपका जो यहाँ से वाई टी स्टूडियो है यानी कि यूट्यूब का जो स्टूडियो है वो यहाँ पर ये ओपन हो जाएगा। लेकिन इससे पहले आपको थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके आपको सिंपली यहाँ पर इसे डेस्कटॉप मोड में यहाँ से इसे ऑन कर देना है। तो यहाँ से मैं फटाफट से इस प्रोसेस को कंप्लीट कर लेता हूँ। तो जैसे दोस्तों आप अपना वाई टी स्टूडियो यहाँ से ओपन करोगे तो यहाँ से दोस्तों देख सकते हो कुछ इस तरीके के इंटरफेस आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो अभी एक भी वीडियो यहाँ पर अपलोड नहीं है, तो यहाँ पर दोस्तों अपलोड वीडियोस का ऑप्शन आ रहा है। अब यहाँ से दोस्तों आपको सेटिंग्स कैसे करना है ध्यान से देखना, स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा देखना है। अब यहाँ पर आपको नीचे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर मैं थोड़ा जूम करता हूँ। अगर आपके पास यहाँ पर डेस्कटॉप है तो आप बहुत ही सिंपल तरीके से कर सकते हो, या फिर अगर आपके पास फ़ोन भी है तो आप फ़ोन से भी कर सकते हो। तो यहाँ पर सिंपल आपको सेटिंग्स का आइकन देखने को मिलेगा। आपको क्या करना है, इस सेटिंग्स वाले आइकन के ऊपर एक बार क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सेटिंग्स वाले आइकन के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके के इंटरफेस आ जाएंगे। अब यहाँ से दोस्तों आपको पूरा वीडियो ध्यान से देखना है। यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जैसे कि जनरल, चैनल, अपलोड डिफ़ॉल्ट, उसके बाद परमिशन, यहाँ से आपको कम्युनिटी, काफ़ी सारे यहाँ से आपको ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए मैं आप सभी को पूरे स्टेप बाय स्टेप समझाता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आपको जनरल के ऊपर क्लिक करने हैं और जनरल के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर आपको करेंसी देखने को मिलता है, तो यहाँ पर यूएस डॉलर रहने देना है। उसके बाद आपको चैनल के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप चैनल के ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ से दोस्तों देख सकते हो बेसिक इन्फो दिख रहा होगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो आपको क्या करना है, यहाँ पर कीवर्ड के ऊपर क्लिक करना है और कीवर्ड के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपने चैनल से रिलेटेड यहाँ पर आपको कुछ कीवर्ड यहाँ पर ऐड कर देना है। जैसे कि यहाँ पर मेरे चैनल का नाम है Tech India Pe, तो यहाँ पर लोग ये भी सर्च करते हैं पे टेक, तो यहाँ से मैं इतना भी लिख देता हूँ। तो यहाँ पर ये मैंने लिख दिया। उसके बाद आपको यहाँ पर सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इतना करते जाओगे आपको यहाँ से कुछ कीवर्ड डाल देने हैं ताकि आपका जो भी चैनल है वो इस कीवर्ड के थ्रू आपके सर्च लिस्ट में आ सके। उसके बाद आपको कंट्री के ऊपर क्लिक करना है और आपको यहाँ से अपना कंट्री यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा एडवांस सेटिंग का, इस पर क्लिक करना।
जैसे दोस्तों आप एडवांस सेटिंग के ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ यहाँ से टर्म्स कंडीशन देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद आपको फ्यूचर एलिजिबिलिटी का यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो आपके सामने यहाँ पर तीन ऑप्शन यहाँ पर आ जाते हैं। अब यहाँ पर बेसिकली होता क्या है, ध्यान से देखो। यहाँ पर दोस्तों एक जो ऑप्शन है वो ऑटोमेटिक यहाँ से इनेबल होता है और उसके बाद दोस्तों सेकेंड ऑप्शन को आपको इनेबल करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपना फ़ोन नंबर वेरीफाई करना है, यानी कि अपने फ़ोन से इसे वेरीफाई करना होगा। आपको क्या करना है, इनेबल के ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद आपको अपना फ़ोन नंबर वेरीफाई कर देना है। उसके बाद ये भी यहाँ पर ये इनेबल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको थर्ड ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा एडवांस फीचर्स का। अब यहाँ से दोस्तों एडवांस फीचर्स को इनेबल करने के लिए आपको सिंपली इनेबल के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इनेबल के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। या तो आप वीडियो वेरिफिकेशन कर सकते हो, या फिर वैलिड आईडी के थ्रू कर सकते हो, या फिर चैनल हिस्ट्री के थ्रू जो आपका चैनल है वो यहाँ पर ये एडवांस फीचर इनेबल हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, इन तीनों ऑप्शन को यहाँ से इनेबल करना है। अगर दोस्तों आप एडवांस फीचर को यहाँ से इनेबल नहीं करोगे तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो कुछ ऐसे फीचर्स है जो आपको यहाँ पर नहीं मिल पाएंगे। लाइक यहाँ पर आप डेली लाइव स्ट्रीम नहीं कर सकते हो, या फिर आप अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कोई भी लिंक वगैरह नहीं डाल सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप इन सभी ऑप्शन का यूज़ करना चाहते हो तो आपको एडवांस फीचर्स को यहाँ से इनेबल कर लेना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो अपलोड डिफॉल्ट के ऊपर, इस पर क्लिक करना। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हो बेसिक इन्फो है। अब यहाँ पर दोस्तों आप टाइटल लगा सकते हो। टाइटल लगाने के बाद आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन डाल सकते हो। यहाँ पर जैसे आप यहाँ पर टाइटल डिस्क्रिप्शन ऐड कर दोगे ये ऑटोमेटिक आपके सभी के सभी वीडियो में आते जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको विजिबिलिटी के ऊपर क्लिक करना है, इसे अनलिस्टेड कर देना है ताकि आपका जो वीडियो है डायरेक्ट पब्लिक ना हो सके। उसके बाद टैग यहाँ पर डालने का ऑप्शन मिल रहा है। एडवांस सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो आपको बहुत सारे यहाँ से ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों एक ऑप्शन यहाँ पर आपको ध्यान से सिलेक्ट करना है। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो कैटेगरी का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना। अब यहाँ पर दोस्तों आप अपने चैनल पर किस कैटेगरी से वीडियो यहाँ पर अपलोड करना चाहते हो उसको आपको यहाँ से ज़रूर से सिलेक्ट कर लेना है। बहुत सारे लोग यहाँ पर कैटेगरी सिलेक्ट नहीं करते जिससे कि उनके वीडियोज़ पर व्यूज़ नहीं आते हैं, तो आपको इस बात को ध्यान रखना है। उसके बाद परमिशन के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आप यहाँ पर ऑनर देख सकते हो, या फिर आप यहाँ पर किसी को इनवाइट करना चाहते हो तो यहाँ पर आप इनवाइट करके उसे जोड़ सकते हो। इसी तरीके से आपको यहाँ पर कम्युनिटी के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इन सभी प्रोसेस को कंप्लीट करना है एंड उसके बाद दोस्तों आपको सेव वाले बटन के ऊपर यहाँ से क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इतना करोगे तो यहाँ पर दोस्तों आपके चैनल का जो सेटिंग्स है वो कंप्लीट तरीके से यहाँ से पूरा हो जाएगा। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप यूट्यूब एप्लीकेशन में अपना चैनल क्रिएट कर सकते हो। एंड यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको सारी के सारी सेटिंग्स बता दी है, आप इन सभी सेटिंग्स को कंप्लीट करना। एंड उसके बाद दोस्तों आपका जो चैनल है वो अच्छा तरीके से ग्रो भी करेगा और आपका जो चैनल है वो सर्च लिस्ट के अंदर आएगा। तो कुछ इस तरीके से आप यूट्यूब एप्लीकेशन में अपना चैनल क्रिएट कर सकते हो। I hope कि आप लोगों को सारी बात समझ में आ गई होगी और उम्मीद करते हैं कि आप सीख चुके होंगे कि यूट्यूब एप्लीकेशन में अपना चैनल कैसे क्रिएट किया जाता है। तो गाइस आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं कुछ ऐसे हेल्पफुल वीडियोस के साथ। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।